नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से री एजुकेशन प्लेटफॉर्म पर आप सभी लोगों का स्वागत है। आज एक ऐसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक को सिलेक्ट किया गया है जो कई बार न केवल परीक्षा में पूछा जाता है बल्कि मुख्य परीक्षा और साक्षात्कार के लिहाज से भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आइए हम लोग इस पर चर्चा करते हैं और ये इस बात को भी देखने का प्रयास करते हैं कि इस टॉपिक से संबंधित कितने प्रकार से सवाल बन सकते हैं। ये टॉपिक मुख्य रूप से मेंस के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए डिजाइन किया गया है। हालांकि प्रारंभिक परीक्षा में कई बार इसी से सवाल पूछे गए हैं और उसके दोहराव की भी संभावना हुई है। तो यहाँ पर संविधान के मूलभूत ढांचे का सिद्धांत, इस पर हम लोग चर्चा करेंगे और इसी सवाल के अंतर्गत आप लोग देखेंगे पूरे टॉपिक को डिस्कस करने के दौरान कि क्या संसद संपूर्ण संविधान में संशोधन कर सकता है। यदि यह सवाल भी पूछता है तो आपको इसका आंसर और इसका फॉर्मेट इसी प्रश्न के उत्तर में देखने को मिलेगा। इसी तरीके से क्या संसद मूल अधिकार में संशोधन कर सकता है या नहीं, इसका भी उत्तर इसी टॉपिक के अंतर्गत मिलेगा। और अंतिम मूल अधिकार एवं नीति निर्देशक तत्वों में संबंध, ये भी कहीं ना कहीं इसी प्रकार के इसी टॉपिक के कंटेंट में इसी टॉपिक के मैटर को व्याख्या करने के दौरान आपको उत्तर के रूप में देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से चार प्रकार के सवाल बन रहे हैं और इन चारों ही प्रकार के सवालों का उत्तर कहीं ना कहीं एक टॉपिक के अंतर्गत मिलता है और उसका आंसर लिखने में थोड़ा मोड़ा परिवर्तन आपको करना होगा, बाकी कंटेंट वही रहेगा। तो हम लोग इस प्रश्न को देखने के लिए और इस टॉपिक को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम संविधान संशोधन की ऐतिहासिक क्रम को देखने का प्रयास करेंगे और उस ऐतिहासिक क्रम को जब हम देखेंगे और आगे बढ़ेंगे तो अंत में इस सवाल का जवाब भी उसी में आपको मिलेगा। तो ऐसी स्थिति में संविधान संशोधन के ऐतिहासिक क्रम पर वार्ता करना यहाँ पर समीचीन होगा। तो हम इसका प्रारंभ उन्नीस सौ बावन ईस्वी में शंकरी प्रसाद बनाम बिहार राज्य विवाद से प्रारंभ करते हैं। शंकरी प्रसाद बनाम बिहार राज्य के विवाद उनमें उन्नीस सौ बावन ईस्वी में सर्वोच्च न्यायालय ने यह निर्णय दिया था कि संसद पूरे संविधान में संशोधन कर सकता है और इसी बात को उन्होंने सज्जन सिंह बनाम राजस्थान विवाद में पुनः उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में दोहराया। अर्थात यहाँ तक स्थिति ये थी कि संसद के द्वारा पूरे संविधान में संशोधन किया जा सकता है। अब आता है उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में गोलकनाथ विवाद। गोलकनाथ विवाद के अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट ने यह निर्णय दिया कि संसद के द्वारा इस तरीके से संशोधन संविधान में नहीं किए जा सकते हैं जिससे व्यक्ति के मूल अधिकार प्रभावित होते हैं, मूल अधिकार सीमित होते हैं या मूल अधिकार छिन जाते हैं। तो इस प्रकार से पूर्व में जो आ रही व्यवस्था थी उन्नीस सौ बावन के शंकरी प्रसाद विवाद और इसी तरीके से उन्नीस सौ पैंसठ के सज्जन सिंह विवाद में दोनों की ही स्थिति को पलट दिया गया। पहले वो संविधान में पूरे संशोधन कर सकता था, लेकिन यहाँ पर यह बताया गया कि अब जो है संसद इस तरीके से संशोधन नहीं कर सकता कि व्यक्ति के मौलिक अधिकार छिन जाएं या सीमित हो जाएं। अब यहाँ पर प्रश्न ये उत्पन्न हुआ कि संसद की जो संशोधन करने की शक्ति थी वो इस न्यायालयी निर्वचन के माध्यम से सीमित हो गई। ऐसी स्थिति में संसद के द्वारा संविधान में दो महत्वपूर्ण संशोधन किए गए, एक चौबीसवां संविधान संशोधन और दूसरा पच्चीसवां संविधान संशोधन। इस संशोधन के माध्यम से संविधान की व्याख्या के दौरान सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो निर्णय दिया गया था उसमें परिवर्तन करने का भी प्रयास किया गया। चौबीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से ये कहा गया कि संसद पूरे संविधान में संशोधन कर सकती है और इसी पार्ट में यह कहा गया कि जब कभी भी संविधान संशोधन से संबंधित प्रस्ताव राष्ट्रपति को भेजे जाएंगे तो राष्ट्रपति के द्वारा उस पर सहमति देना बाध्यकारी होगा। ऐसी स्थिति में चौबीसवें संविधान संशोधन अधिनियम जो कि उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में हुआ था, इसमें बताया गया कि संसद संपूर्ण संविधान में किसी भी प्रकार का संशोधन कर सकती है। और दूसरा पार्ट इसी में ये था कि जब इस प्रकार से संबंधित संशोधित प्रस्ताव विधेयक के रूप में राष्ट्रपति के पास जाएगा तो राष्ट्रपति के द्वारा उस पर सहमति देना बाध्यकारी होगा। और पच्चीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से इकतीस गा यह संविधान में जोड़ा गया। इकतीस गा में यह स्पष्ट किया गया कि संसद के द्वारा यदि अनुच्छेद उनतालीस बी और सी, ये उनतालीस बी और सी ये नीति निदेशक तत्व से संबंधित अनुच्छेद है। नीति निदेशक तत्व के अंतर्गत इन सभी पर डिटेल में स्टडी होगी, लेकिन यहाँ पर यह बताया गया अनुच्छेद इकतीस गा के अंतर्गत कि यदि संसद के द्वारा कोई ऐसा कानून बनाया जाता है जो उनतालीस बी और उनतालीस सी को लागू करने से संबंधित है, तो इसको लागू करने के लिए यदि व्यक्ति के मौलिक अधिकारों का अनुच्छेद चौदह या अनुच्छेद उन्नीस का उल्लंघन होता है जो कि मौलिक अधिकार है, तो यह संशोधन प्रभावित नहीं होगा, यह संशोधन असंवैधानिक नहीं माना जाएगा। अर्थात यहाँ पर अनुच्छेद उनतालीस बी और सी को मौलिक अधिकारों से ऊपर रखा गया। और इसी में यह भी बताया गया, दूसरा पहला पार्ट ये था और दूसरा पार्ट था कि जो भी इस तरीके से संशोधन किए जाएंगे वो न्यायालय में चुनौती देने योग्य नहीं होगा। इसमें उनतालीस बी और सी और न्यायालय से चुनौती, इन दोनों ही बातों का खंडन किया गया कि न्यायालय में चुनौती इस प्रकार के संशोधनों को नहीं दिया जा सकता। तो आपने देखा कि जो सड़सठ में निर्णय आया था उसको यहाँ पर बदलने का प्रयास किया गया। चौबीस के माध्यम से संपूर्ण संविधान में संशोधन की बात कही गई, संपूर्ण संविधान में संशोधन की बात कही गई और इसे राष्ट्रपति के लिए जो है बाध्यकारी बना दिया गया। राष्ट्रपति के लिए दो प्रावधान इसमें किए गए और पच्चीसवां संविधान संशोधन के माध्यम से ये प्रावधान किए गए कि उनतालीस बी और सी को लागू करने के लिए कोई ऐसा नियम संसद के द्वारा बनाया जाता है जो कि व्यक्ति के मौलिक अधिकारों के अंतर्गत अनुच्छेद चौदह और उन्नीस का उल्लंघन करता है, तो निश्चित तौर पर यह कानून अवैध नहीं होगा, यह कानून वैध माना जाएगा। और दूसरा, न्यायालयी चुनौती को यहाँ पर कैंसिल कर दिया गया, इसे न्यायालय में चुनौती नहीं दिया जा सकता। अब ये इकहत्तर में दोनों ही अनुच्छेद, दोनों ही संविधान संशोधन लाए गए। अब इसके बाद केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य विवाद, ये बहुत ही महत्वपूर्ण मामला था जिस पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में निर्णय दिया गया। केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य विवाद में उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में सुप्रीम कोर्ट ने इन दोनों ही संशोधनों की पृष्ठभूमि में संविधान का निर्वचन किया और अपना निर्णय प्रस्तुत किया, जिसमें मुख्य बातें ये थी कि उसने चौदह चौबीसवें संविधान संशोधन अधिनियम की इस बात को स्वीकार कर लिया कि संसद के द्वारा पूरे संविधान में संशोधन किया जा सकता है, संसद अर्थात पूरे संविधान में संशोधन कर सकती है। पच्चीसवें संविधान संशोधन अधिनियम की इस बात को मान लिया गया, इसको मान लिया गया, इसको मान लिया गया, इन दोनों बातों को मान लिया गया कि उनतालीस बी और सी को अगर लागू करने के लिए कोई नियम बनाया जाता है तो मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करने के बावजूद भी वैध माना जाएगा। लेकिन यहाँ पर सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा या उच्चतम न्यायालय के द्वारा न्यायालय में चुनौती देने की बात का खंडन कर दिया गया, अर्थात उसे न्यायालय में चुनौती देना यहाँ पर संभव था, इसके बावजूद भी कि वो पच्चीसवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा निरस्त कर दिया गया था। अर्थात केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य विवाद में सर्वोच्च न्यायालय ने जो अपना समरी दिया निर्णय का, उसमें यह था कि संपूर्ण संविधान में संशोधन किया जा सकता है, एक बात, और दूसरी बात यह था कि उनतालीस बी और सी इन दोनों को लागू करने के लिए संसद के द्वारा कानून बनाया जा सकता है, लेकिन उसने न्यायालय में चुनौती देने की बात को स्वीकार कर दिया और यह स्पष्ट किया कि संसद के द्वारा पूरे संविधान में संशोधन तो किया जा सकता है, परंतु इस तरीके से संविधान में कोई परिवर्तन नहीं किया जा सकता है, संविधान के प्रावधानों को बदला नहीं जा सकता है, उसमें तोड़ा मरोड़ा नहीं जा सकता है जिससे संविधान की मूल भावना प्रभावित हो, मूल ढांचा प्रभावित हो, संविधान की आत्मा प्रभावित हो। तो इस प्रकार का जो निर्वचन किया गया वही प्रावधान ही, वही निर्णय ही संविधान के मूलभूत ढांचे का जो है सिद्धांत कहा जाता है। क्योंकि इसके अंतर्गत केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य विवाद उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि संसद के द्वारा पूरे संविधान में संशोधन किया जा सकता है, परंतु संविधान का इस तरीके से संशोधन नहीं किया जा सकता है जिससे संविधान की मूल भावना या ढांचा प्रभावित हो। इसे ही संविधान के मूलभूत ढांचे का सिद्धांत कहा जाता है। तो इस तरीके से केशवानंद भारती विवाद में उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में मूलभूत ढांचे के सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया। यह सवाल कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है, मुख्य परीक्षा में भी मूलभूत ढांचे के सिद्धांत को लिखने के लिए आता है। अगर यह सवाल परीक्षा में पूछा जाता है तो आपको बावन से लेकर के उन्नीस सौ बावन में शंकरी प्रसाद बनाम बिहार राज्य, उन्नीस सौ पैंसठ में सज्जन सिंह बनाम राजस्थान विवाद, उन्नीस सौ सड़सठ में गोलकनाथ विवाद। गोलकनाथ विवाद में आपको बताया गया कि पूर्व के निर्णय को उसने पलट दिया था और ये कहा था कि पूरे संविधान में इस तरीके से संशोधन नहीं किया जा सकता जिससे व्यक्ति के मौलिक अधिकार छिन जाएं या सीमित हो जाएं। और एक उन्नीस सौ तिहत्तर, इन सभी बातों का उल्लेख करना होगा यदि संविधान के मूलभूत ढांचे का सिद्धांत दिया जाता है। और चूंकि सड़सठ के बाद इसमें संसद के द्वारा संशोधन करके अपने शक्ति को असीमित कर लिया गया था, ऐसी स्थिति में यहाँ चौबीसवां और पच्चीसवें संविधान संशोधन अधिनियम की बातों का भी उल्लेख करना आवश्यक होगा। यह मूलभूत ढांचे के सिद्धांत के अंतर्गत इतनी बातों को लिखना आवश्यक होगा, तब आपका जो है संविधान के मूलभूत ढांचे के सिद्धांत को स्पष्ट करने में आसानी होगी। अभी इसमें तीन प्रश्न और दिखाई पड़ रहे हैं जो किसी न किसी रूप में इसी व्याख्या से जो है संबंधित हैं। जैसे क्या संसद संपूर्ण संविधान में संशोधन कर सकता है या नहीं, तो आप इससे स्पष्ट हो जाता है, आप यहाँ पे शर्त के तहत इस वाक्य को परीक्षा में स्वीकार करेंगे या साक्षात्कार के दौरान कि संसद के द्वारा पूरे संविधान में संशोधन किया जा सकता है, परंतु इस तरीके से संविधान को तोड़ा मरोड़ा नहीं जा सकता है जिससे संविधान की मूल भावना या मूल ढांचा प्रभावित हो।
तो इस तरीके से इस वाक्य का उत्तर आपको देना है। लेकिन अगर इस वाक्य का भी उत्तर पूछता है तो आपको इन सारी बातों को स्पष्ट करते हुए लास्ट में निष्कर्ष में ये चीज दिखाना पड़ेगा कि संशोधन तो किया जा सकता है पर मूल ढांचे को तोड़ा मरोड़ा नहीं जा सकता। इसी तरीके क्या संसद मूल अधिकार में संशोधन कर सकता है? निश्चित तौर पर अब इस प्रश्न से स्पष्ट हो जाता है कि संविधान में मूल अधिकारों में भी संशोधन किया जा सकता है, लेकिन वह इस तरीके से नहीं किया जा सकता है कि जिसका व्यक्ति के मौलिक अधिकार पर नकारात्मक प्रभाव पड़े, बल्कि उनतालीस बी और सी इन दोनों प्रावधानों को लागू करने के लिए कुछ सीमा तक संशोधन किए जाएंगे तो वो मान्य होंगे। अभी यहाँ पर मूल अधिकार एवं नीति निदेशक तत्वों में संबंध, ये अलग रंग के पेन से लिखा हुआ है, इसका मतलब ये कुछ अलग प्रकार की व्यवस्था है, इसके लिए हम थोड़ा सा और व्याख्या देखना उचित समझते हैं। तो यहाँ पर उन्नीस सौ तिहत्तर के मूलभूत ढांचे के सिद्धांत के बाद यहाँ पर उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर ये अधिनियम संविधान संशोधन आया। संविधान संशोधन बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छियालीस के माध्यम से अभी जैसा कि पूर्व में आपको बताया गया कि तिहत्तर में इस बात को स्वीकार किया गया था कि केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य विवाद में कि उनतालीस बी और सी को लागू करने के लिए संसद के द्वारा संविधान में संशोधन किया जा सकता है, लेकिन यहाँ बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से संसद ने पुनः इस बात को स्पष्ट करने का प्रयास किया और वो जो उनतालीस बी और सी की बात थी उसे पूरे पूरे नीति निदेशक तत्वों पर लागू करने की बात उन्होंने कहा कि अगर संपूर्ण नीति निदेशक तत्वों को लागू करने से संबंधित कोई कानून या कोई भी संविधान संशोधन बनाया या लागू किया जाता है तो वो मौलिक अधिकारों से उल्लंघन की स्थिति में अवैध नहीं होगा। लेकिन यहाँ पर इसे मिनर्वा मिल्स विवाद, मिनर्वा मिल विवाद में उन्नीस सौ अस्सी में चुनौती दी गई। उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी में जब चुनौती दी गई तो पुनः सुप्रीम कोर्ट ने इसमें अपना वर्डिक्ट जो दिया, अपना जो निर्णय सुनाया, वो बताया कि पूरे नीति निदेशक तत्वों को नहीं बल्कि केवल उनतालीस बी और सी को लागू करने से संबंधित संविधान में संशोधन या कानून बनाया जा सकता है जो मूल अधिकारों से उल्लंघन की स्थिति में अवैध नहीं होगा, लेकिन पूरे नीति निदेशक तत्वों को लागू करने के लिए ऐसा प्रावधान नहीं किया जा सकता। अतः यहाँ पर बयालीस के इस प्रावधान को संपूर्णता के दायरे को पुनः निरस्त किया गया, अवैध घोषित किया गया और पूर्व की व्यवस्था का समर्थन किया गया। तो इन सभी प्रकार के संविधान संशोधन और सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिए गए निर्णय का निष्कर्ष ये निकलता है कि वर्तमान समय में जो स्थिति है वो मौलिक अधिकार और नीति निदेशक तत्वों में सामंजस्य स्थापित किया गया है। मौलिक अधिकार और नीति निदेशक तत्वों में सामंजस्य स्थापित किया गया है। एक बात सामंजस्य है, और दूसरी बात कि संसद संपूर्ण संविधान में संशोधन कर सकता है, लेकिन यहां पर यह शर्त हमेशा लगेगा जो कि उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में कहा गया है कि संविधान के किसी भी भाग में संशोधन किया जा सकता है, पर संविधान के मूल ढांचे, मूल भावना का उल्लंघन नहीं किया जा सकता, उसमें तोड़ मरोड़ नहीं किया जा सकता है। इसी को ही मूलभूत ढांचे का सिद्धांत भी कहा गया है। और सामंजस्य स्थापित किया गया है का तात्पर्य है कि उनतालीस बी और सी को यदि लागू करने से संबंधित कोई भी संविधान संशोधन या कानून बनाया जाता है तो वहां पर वो मौलिक अधिकारों से उल्लंघन की स्थिति में अवैध नहीं होगा। लेकिन पूरे नीति निर्देशक तत्वों के संदर्भ में इस तरीके की बात को उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी में पुनः खारिज कर दिया गया, इसे अवैध घोषित कर दिया गया। तो इस तरीके से आपने देखा कि आज के इस लेक्चर में इस चार प्रकार के सवालों के जवाब को देने का प्रयास किया गया। और पुनः एक समरी के रूप में बता दिया जाए तो उन्नीस सौ बावन के शंकरी प्रसाद बनाम बिहार राज्य, सज्जन सिंह बनाम राजस्थान राज्य उन्नीस सौ पैंसठ और उन्नीस सौ सड़सठ के गोलकनाथ विवाद, और इसी तरीके से चौबीसवां और पच्चीसवां संविधान संशोधन अधिनियम, और पुनः उन्नीस सौ तिहत्तर में केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य विवाद, और बयालीस में बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर और मिनर्वा मिल्स विवाद अधिनियम निर्णय उन्नीस सौ अस्सी, ये सारे ही जो सारे जो है संविधान संशोधन अधिनियम और न्यायालय के द्वारा दिए गए निर्णय, विवाद में दिए गए निर्णय, ये सारे महत्वपूर्ण हैं जो आपके इन सारे सवालों का जवाब देने और परीक्षा में उत्तर लिखने के लिए आपको मजबूत और सशक्त बनाते हैं। तो आज का टॉपिक कुल मिलाकर यहाँ तक सीमित था और एक नए टॉपिक के साथ अगले क्लास में हम पुनः मिलेंगे। तब तक के लिए आप अपनी इस टॉपिक को तैयार करने के साथ साथ जी एस और अन्य सभी विषयों का अध्ययन बेहतर ईमानदारी और मेहनत के साथ करते रहिए। एक बार फिर से आप सभी लोगों का धन्यवाद।